So hello everyone guys, Har Mahadev, Radhe Radhe. कैसे आप सभी लोग गाइस? I hope आप सभी लोग अच्छे होकर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। सो गाइस, आज मैं आपके लिए रीडिंग लेके आ गई हूँ। आपके लिए जो new moon की एनर्जीज है क्या लेके आ रही हैं, क्या blessings आप लोग अट्रैक्ट कर रहे हैं इस new moon पे। ओके, मीन्स अमावस्या का दिन, ओके, टू सितंबर जो आज है, तो ऑफ कोर्स क्या आने वाला है आपकी लाइफ में, love, मनी, करियर, marriage में ये जो new moon है कौन सी blessings, गुड न्यूज़, सरप्राइजेस आपके लिए लेके आ रहा है। ओके, सो यहाँ पे मैजिशियन कार्ड फर्स्ट पाइल आपके लिए, और अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ इनमें से आती है तो फर्स्ट पाइल आपके लिए है। और सेकेंड पाइल है यहाँ पे द एम्प्रेस कार्ड, और अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ इनमें से आती है तो ऑफ कोर्स आप अपने लिए सेकेंड पाइल पिक कर लीजिए। सो रीडिंग स्टार्ट करने से पहले अगर आप न्यू हो चैनल पे सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर दो। पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो। ओके, सो यहाँ मैजिशियन और एम्प्रेस या फिर अपनी डेट ऑफ बर्थ आराम से आप चूज कर लीजिए। ओके, सो स्टार्ट कर लेते हैं, ज़्यादा टाइम ना लेते हुए। सो फर्स्ट पाइल, जिन्होंने भी मैजिशियन कार्ड को पिक किया या जिनकी भी डेट ऑफ बर्थ इनमें से आती है, मीन्स 2, 5, 11, 3, 15, 9, 13, 17, 7, 21, 30, 27, 19, 25, 23 और 29, तो आपके लिए फर्स्ट पाइल है। ओके, यहाँ पे द मैजिशियन कार्ड की एनर्जीज है। सो फर्स्ट पाइल आपके लिए क्या एनर्जीज आ रही हैं, new moon आपके लिए क्या लेके आ रहा है। सो गाइस, आज new moon की एनर्जीज है, बहुत ज़्यादा मूड स्विंग्स कुछ लोगों को देखने को मिल सकते हैं, है ना। एंड यस, I hope, uh, आपके लिए पॉजिटिव एनर्जीज ही आप लोग अट्रैक्ट करो, पॉजिटिव चीज़ें ही आपकी लाइफ में ये लेके आए new moon. सो यहाँ पे गाइस आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं आप कुछ मैनिफेस्ट कर रहे थे बहुत टाइम से, ओके, मैनिफेस्टेशन टेक्निक्स का भी यूज़ कर रहे थे, या फिर बस होता है ना कि बस कुछ सोचे जाना, सोचते रहना कि ये होगा मेरे साथ, पक्का होगा, मतलब पॉजिटिव एनर्जीज जो लोग सोचते हैं, है ना। सो कि हाँ मैं इतना रिच बनूंगी या इतना रिच बनूंगा, या फिर मेरे पास इतना अपना घर होगा इतना बड़ा, ठीक है, ऐसा मतलब मेरे पास मेरी जॉब होगी, इतनी सैलरी होगी उसमें। सो ऐसे मतलब सोच सोच के आपने उस चीज़ को मैनिफेस्ट किया है। एंड यस, वो विशेज़ आपकी फुलफिल होते हुए दिख रही हैं बहुत सारी।
एंड यस, ये जो new moon है, मतलब चाहे छोटी विश ही है, आपने कुछ खाने के बारे में सोचा और वो आपकी विश पूरी होगी, तो वहाँ से सोच लेना कि आपका जो ये मैनिफेस्टेशन टेक्निक जो भी आप कर रहे हो वो फुलफिल होते, मतलब वो चीज़ें आपको मिल रही हैं, आपको वो दी जाएंगी यूनिवर्स की तरफ से। ओके, सो यहाँ पे जेमिनाई राशि आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है, मिथुन राशि आपके लिए ज़रूरी हो सकती है, इंपॉर्टेंट हो सकती है। ओके, इन्फिनिटी का साइन शो करता है कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में बैलेंस्ड एनर्जीज को। Okay, balanced means balanced energies में आप हो इस टाइम पे। सो गाइज यहाँ पे ये एनर्जीज हैं आपके लिए। ओके, एंड यस, आपकी बहुत सारी विशेस फुलफिल होते हुए दिख रही हैं। I don't know why wishes कहने टाइम मेरा थ्रोट चक्रा क्लोज हो रहा है। ओके, दो तीन बार कहा, वैसे मैंने कभी मेरे पास मेरे साथ ऐसा नहीं हुआ, बट हाँ ये हो रहा है। सो कहीं ना कहीं आप इसको रोक रहे हो, आपकी इच्छाएं बहुत सारी हैं बट आप उनको किसी ना किसी वे में रोक दे रहे हो। ओके, मतलब होता है ना खुद ही नज़र लगा देना या फिर खुद ही सोचते रहना, बहुत ज़्यादा गलत वे में भी सोच लेना बीच में, तो वो चीज़ें रुक जाती हैं वहीं पे। अगर आप थोड़ा सा भी नेगेटिव होते होगे तो आपको जो मिलना भी होता है ना वो भी आपको मिलना बंद हो जाता है। ओके, सो यस, आपके लिए क्या एनर्जीज लेके आ रहा है ये new moon? सबसे पहले तो सन ऑफ कप्स कार्ड की एनर्जीज एंड यस then है आपके लिए चैरियट कार्ड। ओके, क्या लेके आ रहा है ये new moon आपके लिए? सो, यहाँ पे स्ट्रेंथ कार्ड की एनर्जीज। ओके जी, wow, the six of cups card है यहाँ पे, टेन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जीज है यहाँ पे, एंड लास्ट कार्ड यहाँ पे क्या है आपके लिए? ये है फाइव ऑफ वॉन्ड्स का बॉटम ऑफ द डेक। यहाँ पे द फूल कार्ड की energies, middle of the deck है the world card. Okay, so यहाँ पे क्या एनर्जीज है आपके लिए? सीरियस फोर ऑफ वॉन्ड्स कार्ड है गाइज, इसके जस्ट नीचे ही वर्ल्ड कार्ड के नीचे four of wands. Wow, so I think कुछ लोग यहाँ पे मैरिजेस, marriage के बारे में सोच रहे हैं, marriage चाहिए आपको, शादी चाहिए। uh, ये love marriage के चांसेस दिख रहे हैं बिकॉज यहाँ पे द फूल कार्ड है, फूल कार्ड शो करता है कहीं ना कहीं। सो गाइस फूल कार्ड कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में फ्रीडम को शो करता है, आपको फ्रीडम चाहिए। टेन ऑफ पेंटिकल्स marriage है यहाँ पे, कहीं ना कहीं फाइट्स होते हुए दिख रहे हैं इस marriage से पहले, मतलब उसकी वजह से मुझे ऐसा लग रहा है।
कि आप love marriage की तरफ जा रहे हो और आपको शादी करनी है, ठीक है। लॉन्ग डिस्टेंस यहाँ पे है और ट्रैवल करके आपको कहीं डेस्टिनेशन वाली marriage यहाँ होती है ना, जैसे डेस्टिन marriage लाइक होता है ना, एक प्लेस से उधर के इधर आए, इधर से इधर, ठीक है, डेस्टिन प्लेस पे marriage करना। सो वो यहाँ पे मुझे सीन दिख रहा है ओके आपके लिए। सो आपने इन सब चीज़ों को मैनिफेस्ट किया है और ये जो new moon है ये इस चीज़ को मतलब होता है ना कि कंफर्म कर रहा है कि यस इस new moon के ऊपर ये सब चीज़ें आपको देखने को मिल सकती हैं। एंड चैरियट कार्ड है, ये शो करता है कहीं ना कहीं ट्रैवलिंग के चांसेस new moon के आसपास, या तो आज कर रहे हो आप ट्रैवल या कर चुके हो कल से स्टार्ट, या आगे मतलब इसके बाद new moon के बाद ये ट्रैवलिंग आपकी स्टार्ट हो जाएगी। ओके, आप ट्रैवल करते हुए दिख रहे हो कहीं ना कहीं, चाहे लॉन्ग बट लॉन्ग डिस्टेंस यहाँ पे ज़्यादा दिख रहा है, शॉर्ट डिस्टेंस भी कुछ लोग ट्रैवल कर सकते हैं because सभी लोग तो लॉन्ग डिस्टेंस पे जाने वाले नहीं हैं ना, तीन चार घंटे के ऊपर, तो ऑफकोर्स कुछ लोग एक घंटे का रास्ता है, दो घंटे का रास्ता है। सो यस सभी के लिए अ, अगर मैं बताऊँ तो लॉन्ग डिस्टेंस भी आप ट्रैवल कर सकते हो, शॉर्ट डिस्टेंस भी। ओके, कहीं ना कहीं स्ट्रेंथ बनाए रखने की ज़रूरत है यहाँ पे आपको। अ, कहीं ना कहीं फाइटिंग स्पिरिट आपके अंदर बहुत ज़्यादा अ, जागी हुई है कि यस मुझे ये चाहिए तो चाहिए, मुझे ये करना है तो करना है, तो वो चीज़ यहाँ पे आपके बीच में है। बट आपको कहा जा रहा है स्ट्रेंथ रखिए, ओके, ताकत रखिए अपने अंदर। ओके, सो यहाँ पे सन ऑफ कप्स कार्ड है, नाइट ऑफ कप्स की एनर्जी शो करती है कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में। आ, कोई पर्सन आ रहे हैं जो आपको इमोशनल अपना कप देना चाहते हैं, आपको अपना love देना चाहते हैं, ठीक है। स्लो स्पीड में आ रहे हैं बट यस कमिटमेंट उनके पास है, तो यस वो आ रहे हैं आपकी तरफ। एंड marriage के यहाँ पे चांसेस हैं। अगर शादी नहीं है तो आप, वैसे तो मुझे शादी हंड्रेड परसेंट दिख रहे हैं, कुछ लोग यहाँ पे शादी करना चाहते हो। और ये जो new moon आ रहा है ना सितंबर के टू सितंबर को, तो ऑफकोर्स वो new moon जो है आज, तो ऑफकोर्स वो आपकी लाइफ में ये सब चीज़ें खुद ही मैनिफेस्ट कर देगा, ठीक है। ये सब चीज़ें होना स्टार्ट हो जाएंगी आपके साथ, ठीक है। एंड यस ये टेन ऑफ पेंटिकल्स शो करता है कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में फाइनेंशियली अबंडेंस भी हो सकती है, घर में खुशियाँ आते हुए दिख रहे हैं, पैसा आ रहा है घर पे आपके, ओके। या फिर ऐसा हो सकता है कि आपकी फैमिली में खुशियाँ आ रही हैं, marriage रिलेशनशिप की वजह से ये हो सकता है, ठीक है। एंड यहाँ पे सिक्स ऑफ कप्स कार्ड है, आपके सोल मेट आपको मिल सकते हैं आने वाले समय में, सोल फैमिली की आप तलाश कर रहे हो, ठीक है, वो आपको मिल सकती है। आप ट्रैवल करना चाहते थे, लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल, ठीक है, आपको वीज़ा अप्रूवल चाहिए था, डेफिनेटली वो भी यहाँ पे होता हुआ दिख रहा है। कुछ अड़चने आई होंगी पास्ट में, पर हाँ वो हो जाएगा, ठीक है, आपको ये कहा जा रहा है। Leo, Cancer and Aries sign most important राशियाँ यहाँ पे दिख रहे हैं। बाकी Taurus, Leo, Cancer, Scorpio, Sagittarius, Aquarius और कैप्रिकॉन राशि आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ओके, सो यस आपके लिए और क्या है ये भी देख लेते हैं। सो, क्या एनर्जीज है यहाँ से ये देख लेते हैं। ओके, Okay, disruption, ये सभी चीज़ें जो भी हो रही हैं ना, ये अनएक्सपेक्टेडली होंगी, एकदम से होंगी। शादी भी है वो अनएक्सपेक्टेडली एकदम से, पर हाँ कहीं ना कहीं आपको इमोशनल लॉस के थ्रू उससे पहले गुजरना पड़ सकता है। मैंने कहा ना fighting spirit. See this heartache and loss, oh my god, why this is happening with you, why? मैं इसको कन-, अ, देखूँगी, ठीक है, क्यों हो रहा है सेक्रीफाइस। ओके, ये new moon क्या एनर्जीज लेके आ रहा है आपके लिए? ओके, ये क्यों आया है tower card? Okay okay, three of swords की कार्ड की एनर्जीज क्यों आई हैं? ओके जी, एंड यस, ये इमोशनल लॉस क्यों आया है? Okay, so bottom of deck destiny. Okay ji, so guys मुझे ऐसा दिख रहा है ये जो new moon है कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में कंफ्यूजन भी क्रिएट करने वाला है, ठीक है। अनएक्सपेक्टेडली आपको नहीं पता होगा, बट कहीं ना कहीं आपके सामने आपकी ग्रोथ भी दिख रही है आपको, उस टाइम आपको marriage भी दिख रही होगी, उस टाइम आपको फाइनेंशियल स्ट्रेंथ भी दिख रही होगी, बहुत सारी चीज़ें कि आपका पार्टनर क्या कर रहा है, क्या कर रहा है, क्या नहीं कर रहा है, आपको अपनी फ्रीडम भी दिख रही होगी। आपको चारों चीज़ें दिख रही हैं जिसकी वजह से आप अपनी लाइफ में कहीं ना कहीं अनएक्सपेक्टेडली ये सब चीज़ें, लाइक आपने इन सब चीज़ों को मैनिफेस्ट किया और आपको अनएक्सपेक्टेडली ये सब चीज़ें किसी एक ही पर्सन में मिल गई, ठीक है, ये भी हो सकता है। अगर आपके करियर के लिए देखें तो आपके करियर में एकदम से चेंज आ सकता है, ठीक है, एकदम से आपको चेंज करना पड़ सकता है अपना करियर, ठीक है। यहाँ पे आपके लिए है इमोशनल लॉस। ओके, सो कहीं ना कहीं आपको लाइक फॉर एग्जांपल कुछ लोग अपना घर छोड़ के जा रहे हैं क्योंकि यहाँ ट्रैवल है ना, फॉरेन कंट्री जाने का है या फिर लॉन्ग डिस्टेंस जाने का ट्रैवल का है, तो ऑफ कोर्स कहीं ना कहीं आप लोग जा रहे हो, आपको हर्ट हो रहा है। See this positive movement forward, but ये जो मूवमेंट आप ले रहे हो आपके लिए पॉजिटिव रिजल्ट्स लेके आने वाले, ये new moon के बाद ही होने वाला है। ओके, या कुछ लोगों की लाइफ में तो स्टार्ट हो गया होगा, बट हाँ सेक्रीफाइस अगर करोगे, लाइक फॉर एग्जांपल आप अपनी फैमिली को सेक्रीफाइस करके जा रहे हो कहीं, है ना, ट्रैवल कर रहे हो, फॉरेन जा रहे हो, ठीक है, जॉब के लिए कहीं दूसरी दूसरी जगह ट्रांसफ़र कर रहे हो, अपना ले रहे हो, तो आपको कहा जा रहा है कहीं ना कहीं चेंज, चेंज आप मैनिफेस्ट कर रहे हो बिकॉज आपकी लाइफ में आप इस टाइम इमोशनल लॉस जो भी फील कर रहे हो, आप हार्ट एक एंड लॉस फील कर रहे हो, आपको ये करना ही था बिकॉज ये सेक्रीफाइस के थ्रू ही आपकी लाइफ में पॉजिटिव एनर्जीज मैनिफेस्ट होंगी और हार्वेस्ट एंड मटेरियल हार्वेस्ट की एनर्जी कहीं ना कहीं आपको उसके थ्रू प्रॉफिट्स एंड गेन्स भी होते हुए दिख रहे हैं। ओके, यहाँ पे कुछ लोग लाइक होता है ना कि जॉब के लिए अपना घर छोड़ के चले गए दूसरी स्टेट में, ठीक है, दूसरी कंट्री में, तो वो क्या होता है फिर उसके बाद कि अकेला फील करते हैं, लोन एंड सैड फील करते हैं कभी ना कभी। ओके, तो वही चीज़ यहाँ पे दिख रही है कि छोड़ना इजी नहीं होता है घर वालों को। शादी के बाद गर्ल्स अपने घर को छोड़ के जाते तो आप बताओ उनको कितना हर्ट होता होगा ना कि हाँ अब ये मेरा घर रहा ही नहीं। तो वो यहाँ पे चीज़ दिख रही है कहीं ना कहीं कुछ लोगों को ये फील होने वाला है, कुछ लोग की यहाँ पे शादी फिक्स हो सकती है। ओके, सो यहाँ पे 2 नंबर, 13 नंबर, 3 नंबर, 8 नंबर, 12 नंबर, 9 नंबर आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है। ओके, सो यहाँ पे आपके लिए जो new moon है ये क्या एनर्जीज लेके आ रहा है, new moon की क्या एनर्जीज है। सो गाइस बैलेंस करो spirituality and practicality. Okay, spiritual अगर आप हो बहुत अच्छी बात है, आप अगर प्रैक्टिकल हो बहुत अच्छी बात हो, बट दोनों में बैलेंस क्रिएट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप ज़्यादा फिजिकली एक्टिव हो और स्पिरिचुअल हो ही नहीं, मतलब फिजिकल वर्ल्ड में <clears throat> सॉरी प्रैक्टिकल हो बहुत ज़्यादा, ठीक है, प्रैक्टिकलिटी आपके अंदर बहुत ज़्यादा है और आप स्पिरिचुअल ही नहीं हो तो ऑफकोर्स वो इम्बैलेंस हो जाएगा आपके लिए। ओके, आपको कहा जा रहा है बैलेंस क्रिएट करो। फुल मून इन पाइसेस की एनर्जी है, बट यस ये new moon है तो new moon इन कैंसर की एनर्जीज है। You and your loved ones are safe. So आप और आपके लव्ड वन सेफ हैं, आपको ये मैसेज दिया जा रहा है इस टाइम पे। Wow, a new start is coming. तो आप एक नई जगह जाने वाले हो, आप एक नई शुरुआत अपनी ज़िंदगी में करते हुए दिख रहे हो। यस, कहीं ना कहीं आपको उसके लिए सेक्रीफाइस करना पड़ रहा है कुछ चीज़ों का, कुछ चीज़ें छोड़नी पड़ रही हैं, कुछ चीज़ों की वजह से आपको हार्ट लॉस फील हो रहा है, मतलब होता है ना कि आपके दिल को दर्द हो रहा है, हर्ट फील हो रहा है। ओके, बट यहाँ पे आपको कहा जा रहा है अगर आप न्यू स्टार्ट नहीं करोगे तो कैसे आपका हार्ड वर्क पे ऑफ होगा। ओके, सो आपको कहा जा रहा है आपका हार्ड वर्क भी पे ऑफ होता हुआ दिख रहा है आने वाले समय। new moon इन कैप्रिकॉन की एनर्जीज हैं, new moon है यहाँ पे गाइस, तो ऑफकोर्स new moon ही है आज, है ना। सो आपकी लाइफ में नई शुरुआत आप लोग करते हुए दिख रहे हो, न्यू बिगनिंग्स आपकी लाइफ में होने वाली है। So yes, nothing is yet set in stone, कुछ भी पत्थर पे नहीं लिखा है, आपको यही कहा जा रहा है। म्यूटेबल मून की एनर्जीज है। ओके, यहाँ पे डेस्टिनी बहुत बिग रोल प्ले कर रही है। ओके, कुछ चीज़ें ऐसी होने वाली हैं जो आपको अभी नहीं पता है, बट वो आपके लिए डेस्टिन्ड है, आपको पता भी नहीं चलेगा वो हो भी गया। ठीक है, ऐसी चीज़ लाइक आपकी शादी आपने सोची नहीं, जैसे आपने सोची है वैसा नहीं हो रहा कुछ, बट हाँ जो हो रहा है वो होना ही था, वो डेस्टिन्ड था, वैसा ही होना था, चाहे आप सोचते चाहे ना सोचते। ओके, बाकी गाइज यहाँ से गाइडेंस क्या है आपके लिए इस new moon पे, अमावस्या की रात पे आपके लिए गाइडेंस क्या है। ओके, So love and accept yourself. So प्यार करो अपने आप को गाइस, प्यार शो करो लोगों को एंड अपने आप को एक्सेप्ट करना सीखो। आप अपने आप को, अ, कितना सेल्फ केयर, कितना सेल्फ लव करते हो वो देखो, ठीक है। Thank you angels for lovingly guiding me to self acceptance. So thanks के एंजल्स को कि वो आपको गाइड कर रहे हैं सेल्फ एक्सेप्ट करने के लिए, ठीक है। And yes, change and transition definitely, यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन कार्ड ही शो कर रहा है इसको तो के, इस चीज़ को तो के। सो यस, चेंज आ रहा है आपकी लाइफ में, ट्रांसफॉर्मेशन आ रही है, ट्रांजिशन आपको देखने को मिल सकता है। चेंज ऑफ प्लेस हो सकता है, चेंज ऑफ थॉट्स हो सकता है, मीन्स परसेप्शन आपकी चेंज हो रही है बहुत, okay. So thank you Azrael for leading me safely through this change. So Azrael इस चेंज के थ्रू आपको लेके जाते हुए दिख रहे हैं और सेफली आपको लैंड भी करते हुए दिख रहे हैं, ओके। ये जो new moon है ना गाइज, ये पॉजिटिव एनर्जीज लेके आ रहे हैं, बट हाँ कहीं ना कहीं change of place, change of thoughts, change of feelings ये हो सकता है इस दौरान। सो, यहाँ पे अर्थ एंजल की एनर्जीज है। अर्थ एंजल ये शो करते हैं कहीं ना कहीं कि thank you angels for inspiring me to be like you. So thanks के एंजल्स को कि वो आपकी तरह बन रहे हैं, सॉरी वो आपको हेल्प कर रहे हैं, इंस्पायर कर रहे हैं कि आप उनकी तरह बनो, ठीक है। सो गाइज आपको पता ही है श्राद्ध स्टार्ट हो जाएंगे सेवनटीन्थ ऑफ सितंबर से आई थिंक, है ना, इस मंथ में। सो यस, उसके पहले ही इंसेस्टर्स की एनर्जीज आ चुके हैं, एनिमल किंगडम की भी एनर्जीज हैं। सी दिस, यहाँ पे है ईगल स्पिरिट, ओके। और मुझे क्रो भी दिख रहा है, बट क्रो की तो आगे चोंच जो होती है वो बड़ी होती है, है ना, ब्लैक कलर की। सो ये ईगल ही है। ईगल स्पिरिट आपको बहुत इंपॉर्टेंट, अ, आपकी लाइफ में आगे रोल प्ले करने वाली है। और यस, आपको कुछ ना कुछ मैसेजेस देना चाहते हैं, आप ज़रूर गूगल पे सर्च करना, ओके। अ, इनके कैरेक्टरिस्टिक, इनका नेचर क्या होता है in spirituality, okay. So yes, spirit animal आपके लिए इंपॉर्टेंट, अ, दिख रहे हैं, ठीक है। एंड यस, वो आप, आपको कहा जा रहा है थैंक्स किए उनको भी, उन्होंने भी बहुत हेल्प की है आपकी, ओके। अ, आपके पाथ पे, लव के पाथ पे, ओके, आपको लव मिलवाने में आपकी हेल्प की गई है, ओके। सो एक लास्ट कार्ड मैं देख लेती हूँ, उसके बाद हम रीडिंग को एंड करेंगे, ओके। बाकी रीडिंग को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ओके। बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर देना। पर्सनल रीडिंग अगर आपको लेनी है आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो, okay. So yes, honour your feelings guys, honour करिए अपनी फीलिंग्स को, अपनी भावनाओं को। आर्कएंजल हैनियाल आए हैं, thank you Haniel for supporting me as I honour my emotions. So thanks किए हैनियाल को कि वो आपको सपोर्ट किए हैं कि यस आप ऑनर कर रहे हो अपने इमोशंस को, आप उनको, अ, तवज्जो दे रहे हो, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पे दिख रहे हैं। Bottom of deck, don't hate, meditate, meditation करिए, पॉजिटिव एनर्जीज को अट्रैक्ट करने में लग जाइए, ओके।
So thank you angels for guiding me to love through meditation. So yes, thanks के एंजल्स को कि वो आपको गाइड कर रहे हैं मेडिटेशन के through. Okay and yes, meditation करिए, ये भी आपको गाइड किया जा रहा है। एंजल्स आपको फुली प्रोटेक्ट कर रहे हैं। Okay guys, anyways like this reading, subscribe to this channel. अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev, Radhe Radhe, God bless you everyone, take care, bye guys. So hello everyone guys, Har Har Mahadev, Radhe Radhe. कैसे आप सभी लोग गाइस? आई होप आप सभी लोग अच्छे होकर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। सो गाइस आज हम देख लेते हैं आपके लिए जो new moon है ये क्या एनर्जीज लेके आ रहा है, क्या आपकी लाइफ में ब्लेसिंग्स आने वाली हैं। ओके सो यहाँ पे अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ इनमें से आती है गाइस, आप चेकआउट कर लीजिए, पॉज करके आप जूम आउट करके देख लीजिए। ओके सो यस, देख लेते हैं क्या एनर्जीज अट्रैक्ट कर रहे हो आप इस new moon पे, क्या ब्लेसिंग्स आने वाली हैं आपकी ज़िंदगी में। ओके सबसे पहले तो यहाँ पे एम्प्रेस कार्ड है गाइस। एम्प्रेस कार्ड आपको अगर पता हो तो ये ग्रोथ का ही कार्ड होता है डेफिनेटली। सो यस, आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं ग्रोथ देखने को आपको मिल सकती है ओके आने वाले समय में। एंड ऑल्सो फाइनेंशियली कोई भी इशू नहीं रहने वाला है। ये जो new moon है, नेक्स्ट new moon तक कोई भी फाइनेंशियली इशू आपको नहीं फील होगा। अगले तीन महीने बहुत इंपॉर्टेंट टाइम है, तीन दिन हो सकते हैं, थ्री डेट आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो सकती है। ओके और ऑल्सो यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि कहीं ना कहीं आपके लिए हर एक चीज़ आपके पास अवेलेबल होगी। लाइक आपको खाने के लिए कुछ चाहिए वो आपके पास होगा, मतलब आपके पास हर एक चीज़ अवेलेबल होगी यहाँ पे। ओके एंड यस, यहाँ पे आपके पास, आपके लिए यहाँ पे जो लोग प्रेगनेंसी एक्सपेक्ट कर रहे हैं, सो ये new moon भी आपको वो गुड न्यूज़ देखने को मिल सकती है। ओके सो ये भी एनर्जीज है। एंड यस, आप कोई ना कोई अथॉरिटी पोजीशन भी पाते हुए दिख रहे हो फ्यूचर में। ओके सो new moon आपके लिए एनर्जीज अट्रैक्ट कर रहा है, ग्रोथ आपकी लाइफ में आ रही है, चाहे वो फाइनेंशियली है, चाहे वो कोई भी एरिया में आपको देखने को मिल सकती है। ओके एंड यस, चाहे स्पिरिचुअली ही है गाइस, चाहे प्रैक्टिकल लाइफ में, चाहे स्पिरिचुअल लाइफ में, बट हाँ आपकी लाइफ में ग्रोथ देखने को मिलने वाली है। सो, यहाँ से देख लेते हैं टॉरस साइन आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है, मीन्स वृषभ राशि। आप एक क्वीन हो, आप एक एम्प्रेस हो। ओके सो ये आपके लिए एक इंपॉर्टेंट मैसेज है कि आप एक बहुत अच्छे पर्सन हो। अगर आपको लगता है कि आप अच्छे नहीं हो, आप बहुत अच्छे हो गाइज। ओके आपके लिए ये गाइडेंस है एक तरह से, आपके लिए मैसेज है एक यूनिवर्स का। ओके सो यस, आपके लिए और क्या आ रहा है यहाँ पे इस new moon पे? ओके द डेविल कार्ड है यहाँ पे।
यहाँ पे द हाई प्रीस्टेस है, वाओ अमेजिंग, दोनों ही मेजर अरकाना की एनर्जीज आई हैं आपके लिए निकल कर। द टेम्परेंस कार्ड है, तीनों ही मेजर अरकाना है गाइस यहाँ पे। सन ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जीज है, ओके। फोर ऑफ कप्स है यहाँ पे। एंड लास्ट कार्ड आपके लिए क्या आना चाहता है वो है वाओ गाइस, यहाँ पे एम्परर कार्ड आया है आपके लिए, ओके। सो एम्प्रस तो मेन एनर्जीज में आई है, तो एम्परर क्यों पीछे रहे, है ना। सो यही है। Bottom of deck two of pentacles और मिडिल एनर्जीज क्या है यहाँ पे, empress. Oh my god, confirmation है गाइस यहाँ पे आप अपने डेस्टिन पार्टनर को मिलने वाले हो, आपकी लाइफ में बहुत सारी ग्रोथ अबंडेंस देखने को मिलने वाली है आपको, ओके। आप अपने लाइक होता है ना कि अपने ट्विन फ्लेम, अपने सोलमेट, आपका जो रियल पार्टनर है, आपके marriage पार्टनर है, उनको आप मिलने वाले हो, ठीक है। सो ये एनर्जीज आपके डिस्टेंट पार्टनर जिनसे आपका मिलना तय है, उस पर्सन से आप मिलते हुए दिख रहे हो यहाँ पे। सो यहाँ पे मुझे ऐसा दिख रहा है कि यस आपकी लाइफ में एम्परर एम्प्रेस अगर आए हैं, बैलेंस्ड एनर्जीज गाइस, मेल और फीमेल, ओके, यिंग और यांग एनर्जीज, अगेन यहाँ पे वही इन्फिनिटी की एनर्जीज बन रही है डेफिनेटली। आप अपने यिन और यांग एनर्जीज को बैलेंस करते हुए दिख रहे हो, आपकी लाइफ में बैलेंस आता हुआ दिख रहा है, ठीक है। ये चीज़ें मुझे यहाँ पे दिख रही है। आप बहुत इंट्यूटिव हो रहे हो गाइज। ये जो new moon है ना, ये आपकी लाइफ में आपकी इंट्यूशन हाई करने में बहुत हेल्प करने वाला है। आप इसके आसपास बहुत इंट्यूटिव होते हुए दिख रहे हो मुझे, ओके। एंड कहीं ना कहीं ओवर पैशनेट होते हुए दिख रहे हो चीज़ों के लिए, बहुत मूडी होते हुए दिख रहे हो, ठीक है। मूड आपका ऐसा दिख रहा है मुझे कि यस बहुत ज़्यादा पैशनेट, ओवर पैशनेट एनर्जी से यहाँ पे है आपके लिए। डेविल कार्ड की एनर्जीज में आप लोग दिख रहे हो, ओके। कहीं ना कहीं फाइनेंसेस के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हो आप, अपने मनी के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस आपके ऊपर दिख रहा है, ओके। मतलब फाइनेंशियली आप बहुत ज़्यादा अबंडेंस में जाना चाहते हो, मीन्स आपको पैसा चाहिए, मनी चाहिए कहीं से भी, ओके। सो यस आप उसके लिए बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क कर रहे हो, आप उसके लिए ही दिन रात एक कर रहे हो। तो ऑफ कोर्स आपको कहा जा रहा है थोड़ा सा पेशेंस रखो, आपको सब कुछ मिलेगा। चाहे लाइक फॉर एग्जांपल आपने अभी वो चीज़ पा ली बट वो आपको दो महीने बाद मिल सकती थी, तो आपको कहा जा रहा है थोड़ा सा पेशेंस रख के चलो, ओके। डोंट वरी, जो होगा वो अच्छे के लिए ही होता है, ठीक है। राइट टाइम भी होता है, कुछ डिवाइन टाइमिंग से पहले किसी को कुछ नहीं मिला है। एंड यहाँ पे कहीं ना कहीं आप बहुत तेज़ी से आगे बढ़ते हुए दिख रहे हो, बहुत फास्ट एनर्जीज मुझे यहाँ पे दिख रही हैं। आप चाहे अपनी लाइफ में, आपकी लाइफ में ट्रैवल भी दिख रहा है इस मंथ में, ओके। ट्रैवलिंग के भी ये चांसेस हैं, बट हाँ कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं marriage, love, करियर, मनी में कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जहाँ पे तेज़ी दिखाने की ज़रूरत होती है। लाइक आपको अपने करियर के में ग्रोथ चाहिए, डेफिनेटली आपको तेज़ी करनी चाहिए, बट इतनी भी नहीं कि आप अपनी नींद भूल जाओ, अपना खाना पीना भूल जाओ, ओके। सो वो यहाँ पे एनर्जीज हैं, ओके।
So four of pen cups यहाँ पे शो करता है कि ये कि आप अपनी लाइफ में आपके पास बहुत सारी ऑप्शंस थी, चाहे लव रिलेशनशिप में चाहे करियर में, बहुत अपॉर्चुनिटीज़ आपके सामने आई हैं, बट आपने उनको चूज़ नहीं किया, आपको कोई पसंद ही नहीं आई है ऑप्शन वो। बट येस, आपके लिए ये भी एनर्जीज है कि आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं एक कप आपको यूनिवर्स की तरफ से दी भेजा जा रहा है जिसको आपको चूज़ करना ही होगा। ओके, सो यहाँ पे चूज़ करने की ही एनर्जीज है कि यस आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं कोई ऑप्शन भेजे जा रहे हैं, पर हाँ आपको उनको चूज़ करना पड़ेगा जो भी डिवाइन की तरफ से भेजा गया है। और यस, ये आपके डिवाइन काउंटर पार्ट ही हो सकते हैं। कहीं ना कहीं आप बहुत बिजी दिख रहे हो गाइस आने वाले समय में। ये new moon आपको बहुत बिजी कर देने वाला है आपकी लाइफ में, आ, चाहे वो किसी भी वजह से हो, आप बिजी होने वाले हो, आपका बिजनेस है, वहाँ बहुत सारे क्लाइंट्स आपको देखने को मिल सकते हैं जिसकी वजह से आप बिजी हो गए। सो ये चीज़ें मुझे यहाँ पे दिख रही हैं। ओके, और आपके लिए Taurus, Aries, Sagittarius, Pisces, Cancer, Capricorn, ये राशियाँ आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती हैं। Okay, and yes, over passionate energies में नहीं जाना है, ठीक है। अगर कुछ स्टूडेंट यहाँ पे रीडिंग को देख रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा स्टडी कर रहे हो, बहुत ज़्यादा स्टडी के ऊपर फोकस है, येस होना भी चाहिए, बट हाँ अगर आप अपना खाना पीना भूल के ही स्टडी किए जा रहे हो, रातों को जाग जाग के स्टडी कर रहे हो, तो आपको कहा जा रहा है अपने नींद के ऊपर, अपनी स्लीपिंग के ऊपर भी फोकस करो। ओके, सो यस, क्या एनर्जीज आप अट्रैक्ट करो इस new moon पे, कौन सी blessings आपकी लाइफ में आने वाली हैं। हैव पेशेंस, अगेन वही चीज़ है, अगर किसी चीज़ को आप फोर्सफुली करने की कोशिश करोगे तो वो थोड़ा सा और डिले हो सकती है। सो पेशेंस रखो पहले ही, आपको ये कहा जा रहा है द मून की एनर्जीज की ही आ चुके हैं, शेडो है यहाँ पे। गाइस आप जिसके बारे में जैसा सोचोगे वो पर्सन आपके बारे में वैसा ही सोचेगा। सो आपको ये गाइडेंस है कि यस सबके बारे में अच्छा अच्छा सोचो, अगर आप किसी के बारे में नेगेटिव सोच रहे हो तो वो पर्सन भी आपके लिए नेगेटिव ही सोचेगा आगे जाके। ओके, एंड यहाँ आपको ये भी कहा जा रहा है कहीं ना कहीं आपके लिए ट्विन फ्लेम जर्नी आपकी स्टार्ट हो सकती है, ट्विन फ्लेम आपको मिल सकते हैं, आपके सोलमेट मिल सकते हैं। ओके, यहाँ पे आपके लिए पैशन इग्नाइटेड की एनर्जीज हैं। कहीं ना कहीं आप बहुत ज़्यादा पैशनेट एनर्जीज में भी आते हुए दिख रहे हो, पैशनेट एनर्जीज आपके लिए दिख रहे हैं यहाँ पे। डिसेप्शन एंड एनवे, ओके, ये जो new moon है ना, कुछ ना कुछ हिडन ट्रुथ्स आपके सामने आने वाले हैं गाइज। ओके, कुछ सच आपके सामने आ सकते हैं।
फर्म फाउंडेशन की एनर्जीज हैं। सो आपको कहा जा रहा है आपके लिए फाउंडेशन क्रिएट होते हुए दिख रही है, कहीं ना कहीं फर्म फाउंडेशन आपके लिए यहाँ पे क्रिएट हो रही है। Bottom of deck trapped in fear. Okay, so कहीं ना कहीं आपके मन में किसी चीज़ का डर आता हुआ दिख रहा है, ये भी मैं देख रही हूँ यहाँ पे कि कहीं ना कहीं आप अगर कहीं स्ट्रक फील कर रहे हो वहाँ से बाहर निकलो, अपनी लाइफ में फर्म फाउंडेशन के ऊपर फोकस करो। अगर आपको लग रहा है किसी ने आपको धोखा दिया है, आपके लिए डिसेप्शन की एनर्जीज में आपको रखा है, शेडो की एनर्जीज में आपको रखा है, ठीक है, आपसे छिपाया गया है पूरा सच, तो यहाँ पे आपको कहा जा रहा है डोंट वरी, वो शायद आपकी अच्छाई के लिए था, या फिर आपको कहा जा रहा है उसको भूल के, उसको साइड करके, उससे मूव ऑन करके, अगर आपको स्ट्रेस भी हो रहा है अपनी लाइफ में पैशन को इग्नाइट करो, ठीक है, पैशन इग्नाइटेड की एनर्जीज में आ जाओ, अपनी लाइफ को पैशनेट वे में देखना स्टार्ट करो, ठीक है। आपका जो हार्ट चक्र है वो हील होता हुआ दिख रहा है, ओपन होता हुआ दिख रहा है, आपका जो ऑरा है वो बहुत स्ट्रांग होता हुआ दिख रहा है। ओके, सो यहाँ पे ये एनर्जीज हैं आपके लिए 1 number, 4 number, 7 number, 14 number, 18 number, 9 number और 5 नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, ऑल्सो 8 नंबर। कहीं ना कहीं ये एनर्जीज है कि आप गाइस अगर आप बैठते बहुत ज़्यादा हो तो आपको कहा जा रहा है थोड़ा सा उठ के एक्सरसाइज करना स्टार्ट करो, बैठिए मत ज़्यादा, आपके लिए गाइडेंस है। ओके, एक्सरसाइज करिए, घूमिए फिरिए, फिजिकली एक्टिव रहिए। ये new moon आपके लिए क्या एनर्जीज लेके आ रहा है guys? A new romantic cycle begin. So आपकी लाइफ में न्यू रोमांस आता हुआ दिख रहा है, रोमांटिक साइकिल स्टार्ट होता हुआ दिख रहा है नया। लिब्रा साइन की एनर्जीज वैसे वीनस को ही शो करती है, मतलब सुंदरता के ऊपर फोकस करना, अपनी सेल्फ केयर के ऊपर फोकस करना, रोमांस के ऊपर फोकस करना। Okay, new moon in Libra की एनर्जीज हैं यहाँ पे। Okay, believe in the impossible. So believe करिए इम्पॉसिबल में, ब्लू मून की एनर्जीज हैं। Okay, so yes, blue moon आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो सकता है। सो, यहाँ पे guys show the world the real you. आप रियलिटी में हो क्या? बिलीव करिए पहले तो इम्पॉसिबल में कि यस पॉसिबल नहीं है, ये पॉसिबल है, इन सब चीज़ों के ऊपर ज़्यादा टेंशन मत लो, इम्पॉसिबल में बिलीव रखो एंड शो करो the world the real you. आप क्या हो रियल में उसको शो करो यहाँ पे। ओके, एंड लास्ट में है guys it's time to release negativity. So आपको इस टाइम रिलीज करने की ज़रूरत है यहाँ पे नेगेटिविटी को। फुल मून इन स्कॉर्पियो की एनर्जीज आई हैं यहाँ पे। Okay, full moon in Aquarius भी इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके लिए। So your commitment is being tested. So आपकी जो कमिटमेंट है वो यहाँ पे टेस्ट की जा रही है इस टाइम पे। सो आप अगर किसी चीज़ के लिए कमिटेड थे, कमिटेड हो, डेफिनेटली कमिटेड रहिएगा बिकॉज यहाँ पे आपकी कमिटमेंट टेस्ट की जा रही है। आप क्या आपको आप ये चीज़ डिज़र्व करते हो या नहीं, क्या आप इस चीज़ के साथ आगे बढ़ सकते हो या नहीं, ठीक है। ये सब चीज़ें यहाँ पे आपको यूनिवर्स डिवाइन यहाँ पे चेक कर रहे हैं, टेस्ट कर रहे हैं आपको कि आप कितने कमिटेड हो अपनी लाइफ में, किसी गोल को कितना अचीव करने में आप मतलब अपनी तरफ से आ, अपना हार्डवर्क डाल रहे हो, ठीक है। सो यस, यहाँ से देख लेते हैं क्या एनर्जीज हैं आपके लिए। Connect with music guys. Thank you angels for inspiring me through music. So music सुनिए गाइस, म्यूजिक आपको कुछ ना कुछ यहाँ पे हिंट्स दे सकता है आपकी लाइफ में आगे क्या होने वाला है, आपको मोटिवेट कर सकता है आगे आपको क्या करना है अपनी लाइफ में, आपको मतलब कुछ भी इंस्पिरेशन आपको मिल सकते हैं म्यूजिक के थ्रू कि आपको करना क्या है आगे आपके रोमांटिक लाइफ में, लव लाइफ में, आपके करियर में, आपके मनी में। ओके, कनेक्ट करने के लिए अगर आप कुछ इंस्ट्रूमेंट्स भी सीखना चाहते हो, लाइक गिटार है, पियानो है, ठीक है, सितार है, सो आप वो हारमोनियम है, बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, सो ऑफ कोर्स आप उनको सीख सकते हो। चेंज एंड ट्रांजिशन की एनर्जीज हैं आपकी लाइफ में, चेंज आ रहा है गाइस। आर्कएंजल एंजल्स आपको हेल्प कर रहे हैं, आर्कएंजल एजरियाल इस चीज़ में आपकी हेल्प कर रहे हैं कि सेफली आप अपनी लाइफ में इस चेंज को इंजॉय कर पाओ। Open your heart, Archangel Chamuel. Thank you, Chamuel, for removing the barriers around my heart. So thanks के आर्कएंजल चैमुअल को कि वो आपकी लाइफ से रिमूव कर रहे हैं किस चीज़ को, बैरियर्स को। अगर आपने अपने दिल के आसपास बैरियर्स क्रिएट कर रखे थे उनको रिमूव किया जा रहा है यहाँ पे। Okay, so don't hate, meditate. So yes, hate नहीं करना है, मेडिटेट करना है, बिल्कुल नेगेटिविटी नहीं लेके आनी माइंड में। सो थैंक्स के एंजल्स को कि वो आपको गाइड कर रहे हैं through meditation. Okay, and yes, new beginnings आपकी लाइफ में आ रही हैं गाइज, नई शुरुआत आप अपनी लाइफ में कर सकते हो आने वाले समय में। So yes, new beginnings are there for you guys. नए डोर्स आपके लिए ओपन होते हुए दिख रहे हैं यहाँ पे। सो थैंक्स के एंजल्स को एंड कहिए कि I am ready angels, please help me. Okay, so guys, bottom of deck यहाँ पे मैनिफेस्टिंग मिरेकल्स, आर्केंजल ओरियन की एनर्जीज है। Thank you Orion for manifesting your miracles in my world. So thanks के आर्केंजल ओरियन को कि वो आपकी हेल्प कर रहे हैं आपकी लाइफ में मिरेकल्स को मैनिफेस्ट करने में। ओके, आपके वर्ल्ड में आपके मिरेकल्स को मैनिफेस्ट करने में। सो यस गाइज, ये थी आपकी रीडिंग इस full moon, sorry new moon की। ओके, फुल मून की भी आएगी। एंड अपने जोडियक साइंस अगर आपने चेकआउट नहीं किया है, सितंबर मंथ की फुल रीडिंग भी मैंने डाल दी और जोडियक साइंस भी मैं डाल रही हूँ, ठीक है। And yes, I think four five sign, four signs ही रह गए हैं, थ्री फोर साइंस ही रह चुके हैं जो रिमेनिंग है, ठीक है। सभी जोडियक साइन बाकी डाल दिए मैंने। अपने सन मून राइजिंग और नॉर्थ नोड के अकॉर्डिंगली चेकआउट कर लेना। ओके, सो अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev, Radhe Radhe, God bless you everyone, bye.